Hey guys, welcome back to another video. तो कहते हैं कि बड़ा बाज़ार जो कि कलकत्ता का सबसे पुराना बाज़ार है और सबसे बड़ा बाज़ार है, उसके बाद ना ये जो मार्केट में खड़ा हूँ ये रोड के ठीक किनारे में है। तो इस तरफ हो गया आपका मलिक ये मौलाली, तो मौलाली से थोड़ा सा आगे में ही है, आप चलकर भी आ सकते हो यहाँ पे। तो ये ना मेन रोड के ठीक ऊपर में है और ये मार्केट जो है entallymarket है। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ऊपर में भी मतलब मैं चढ़ गया ऊपर, काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ से कुछ जो व्यू है ना, काफ़ी शानदार व्यू है। और guys look at that sunset. तो ना चलेंगे नीचे और करेंगे पूरा मार्केट का एक्सप्लोर। हालांकि ऊपर में भी जो दुकानें हैं, काफ़ी दुकानें हैं ऊपर में भी। तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं लोग ख़रीदारी कर रहे हैं, यहाँ पे काफ़ी भीड़ है नीचे में। तो चलते हैं नीचे, देखते हैं कि क्या क्या चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी इस मार्केट में हमें। सो गाइस मार्केट में एंटर करते समय ना तो खाने पीने की दुकान से शुरू है, तो लगभग काफ़ी ज़्यादा भीड़ है। तो आइए चलिए चलते हैं अंदर। तो जैसे कि मार्केट का नाम बता रहा था, वो मार्केट का नाम है entallymarket. तो ये जो है AGC Bose road के ठीक ऊपर में है और काफ़ी मतलब यहाँ का जो एटमॉस्फेयर काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो दूसरी साथ मिल गए पहले फूल वगैरह मिल गए हैं यहाँ पे। सो गाइस इतना पुराना मार्केट है और इस मार्केट के अंदर ना मेरे को flower shop, vegetable vendor, इनके अलावा बहुत सारी दुकानें हैं। आइए चलिए मैं आपको पूरे मार्केट का कराऊंगा टूर। से मिल जाएंगी आपको, सब्जियों की दुकान है इस तरफ। सो गाइस ये जो मार्केट है ना, पूरे एक शेड के नीचे में बहुत सारी दुकानें हैं। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है मेरे को यहाँ पे। मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि चलते हुए मुझे ऐसी चीज़ भी देखने के लिए मिलेगी जिसे मैं शूट कर सकता हूँ और गाइस आप लोगों को भी दिखा सकता हूँ। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके एक्सपीरियंस। जैसे कि बता रहा था ना, एक शेड के नीचे इतनी सारी दुकानें हैं, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है देख कर। तो यहाँ पे ना सारे वेजिटेबल वेंडर्स हैं यहाँ पे। सो गाइस इस मार्केट में ना गाइस वेजिटेबल के अलावा नॉनवेज भी है यहाँ पे, तो चिकन मटन भी मिलता है इस वन शेड के अंदर में। और जो सामने दुकान है वो है कुम्हार की दुकान। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पे देखने से ना, दूर से ही मट्टी की पूरी कारीगरी की गई है। तो बात करेंगे यहाँ पे इनसे। आपके पास ये जो ये खाना बनाने वाला है ना तौड़ी, क्या प्राइस पड़ेगा इसका? 120। तो गाइस ये जो है ना, इसे तोड़ी बोलते हैं पंजाबी में। इसके ना मट्टी में खाना बनता है। तो लास्ट टाइम मैं लेकर गया था लोकल, तो फट गई थी मेरी, तो यहाँ पे देखने के लिए मिली है। तो काफ़ी अच्छा है, मतलब काफ़ी कलरफुल लग रही दुकान देखने में, काफ़ी सही चीज़ भी है। इसका क्या प्राइस पड़ जाएगा? 150। मट्टी की सुराही है गाइस पानी रखने के लिए।
beautiful. मैंने राइट बोल लो, लेफ्ट बोल लो, पीछे बोल लो या आगे बोल लो, सब तरफ दुकानें। तो ना मतलब दिल खुश हो गया गाइस मेरा, मैं लिटरली बोलूँ मेरा तो दिल खुश हो गया, क्योंकि मैं जा रहा था कहीं और, तो मैं कहीं और आ गया शूट करने के लिए, तो अच्छा लग रहा है मेरे को तो आके गाइस यहाँ पे। तो अगर आप भी कोलकाता के हो ना तो गाइस तो एक बार ज़रूर इस मार्केट में विजिट करना, क्योंकि second largest market in Kolkata है। गाइस सामने ही ना ये है गिफ्ट वगैरह जो होते हैं ना उसकी दुकान है। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी चीज़ देखने के लिए मिली है मेरे को। तो गिफ्ट बॉक्स टाइप लग रहा है ये देखने के लिए, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। हालांकि दुकान में कोई है नहीं, और काफ़ी सारे गिफ्ट जो भी है ना गिफ्ट के सारा रखा हुआ है इन्होंने। तो ये जो है ड्राई फ्रूट्स वगैरह के लिए पैक करने के लिए बास्केट है। तो बर्थडे पार्टी के लिए भी है इनके पास बहुत सारे ऑप्शंस।
50 ग्राम पोस्तो दोना।
तो गाइस लुक एट the खजूर की वैरायटी भी है यहाँ पे, 3 तरह के खजूर है। तो ये जो है ना लोकल है और ये काफ़ी सही लग रहा है देखने में, अच्छे लग रहे हैं। तो और वो क्या जो शरबत के जो है ना रैलीज़ के शरबत है, वो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं देखने में। तो आप आके ना यहाँ पे शॉपिंग कर सकते हो, तो काफ़ी मतलब अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके मेरे को। तो गाइज़ जैसे कि सबको पता है कल ईद है और मैं इस समय बाज़ार में घूम रहा हूँ, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। मतलब बहुत सारी चहल पहल देखने मिल रही है बाज़ार में। तो लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, लोग खरीदारी कर रहे हैं। और स्पेशली ड्राई फ्रूट्स की दुकान में तो इतनी ज़्यादा भीड़ थी, मतलब अनएक्सपेक्टेड थी वहाँ पे। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है देख के, मतलब लोगों की चहल पहल मार्केट में। ये बता रहा था ना काफ़ी चहल पहल देखने मिल रही है। तो मार्केट में जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह दुकान में होती है ना, तो काफ़ी ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे, क्योंकि ना यहाँ पे स्पाइसेस भी मिल रहे हैं। तो इनके पास ड्राई फ्रूट्स के अलावा स्पाइसेस भी होते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे।
कल के लिए भीड़ होगी।
तो गाइस सामने मैं दिखाता हूँ ना वैरायटी ऑफ राइस, तो कितनी वैरायटी के राइस होते हैं गाइस। तो ये रहे कुछ इतने वैरायटी के राइस है यहाँ पे। और the best variety of biryani के लिए जो राइस होते हैं ना, लंबे दाने वाले जो बिरयानी के राइस है वो ये है राइस, लंबे दाने वाले। अंकल कैसे है किलो राइस? ये बिरयानी के लिए ना राइस? तो गाइस ये ना 100 रुपये किलो राइस है बिरयानी के लिए। पीछे आनंद ले रहे थे अंकल पंखे का ना, कितना पुराना पंखा है, चल भी वैसे ही रहा है, वो धीरे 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 चल रहा है। तो मतलब पुरानी पुरानी चीज़ें लोग अभी भी इस्तेमाल कर रहे हैं। और उसी के साथ ना इस तरफ है लाइन से हमारे दर्जी साहब लगे हुए हैं यहाँ पे, कपड़ों की दुकान है यहाँ पे।
यहाँ पे टेलर है नानू भाई, वो जो नानू है।
जैसे कि यहाँ पे ना दुकान में मतलब जितने भी छोटे से लेके बड़े बड़े जो गिफ्ट आइटम है ना सारे यहाँ पे देखने के लिए मिल रहे हैं। तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है गिफ्ट आइटम। तो फ्रेंड्स हो या गर्लफ्रेंड के लिए, सबके लिए आपको यहाँ पे मिल जाएंगे गिफ्ट आइटम।
जी जी जी, सब कुछ मिलेगा।
क्या प्राइस पड़ जाएगा इनका?
ये प्राइस पड़ेगा 200।
ये 200 का पड़ जाएगा।
म्यूजिकल है जी, म्यूजिकल है, म्यूजिकल है।
तो काफ़ी सही है, काफ़ी अच्छा है। तो ना ये दुकान मतलब कितनी पुरानी दुकान होगी ये वाली?
ये आपको 60 साल आगे का दुकान है।
60 साल पुरानी दुकान है। तो ये मार्केट कितना पुराना होगा उस हिसाब से?
मार्केट बहुत पुराना है, ये तो ब्रिटिश, ये आपको अंग्रेज का टाइम का है मार्केट।
तो मार्केट तो बहुत पुराना है। क्या बात है, entallymarket.
जी, ये बहुत पुराना है ये।
तो ना गाइस ये जो सेक्शन है ये पूरा मतलब क्या बोलूँ मैं, सेक्शन को काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। सारे गिफ्ट हैम्पर वगैरह, क्रॉकरी वगैरह है यहाँ पे। ओ एक चीज़ दिखी मेरे को काफ़ी अच्छी लगी यहाँ पे, look at this guys. तो गाइस चलते हैं बाहर, मैं ना आपको बाहर से भी दिखाता हूँ कि बाहर में भी कितनी भीड़ है, और ऊपर वाले अगर फ्लोर पे जा पाए तो वहाँ पे भी दिखाता हूँ कि वहाँ पे भी कितना शानदार मार्केट है ऊपर में। सो बाहर से ना कुछ इस तरह से दिखता है मार्केट, क्योंकि ये मेन रोड के ठीक ऊपर में ही है। तो लाइन से जो दुकानें हैं ना बाहर में भी लगी हुई हैं। तो गाइस सामने ही ना मिठाई की दुकान है और अंकल ने मेरे को बुला लिया, मैं क्या मैंने देख लिया मिठाई की दुकान। और ये कुछ इस तरह से है मिठाई की दुकान यहाँ पे मार्केट में। तो काफ़ी मतलब देखकर अच्छा लग रहा है। कितनी है? 200 ईयर्स। तो 200 साल पुरानी दुकान है गाइस ये वाली। क्या स्टॉल? गारी ग्रैंड स्टोर। कहाँ लिखा है? Madan Mohan Ghosh and Bros.
ছবি দেখি কেমন ছবি উঠ रहे हैं।
कितनी पुरानी दुकान है और दुकान का नाम क्या मेरे को बता दीजिए।
दारिक grandson.
Grand sons. Okay, grand sons, सही है। तो जैसे कि अंकल ने बताया, तो गाइस जैसे कि अंकल ने बताया ना 200 साल पुरानी दुकान है ये वाली। और मैं दिखाता हूँ कि कौन कौन सी मिठाइयाँ यहाँ पे है। तो ये रहे केसर वाले रसगुल्ले, इसका दाम है 20 रुपये गाइस यहाँ पे। और जो छोटे वाले हैं सादे वो 10 रुपये। तो उसके अलावा भी काफ़ी अच्छी मिठाइयाँ हैं। और ये वाली जो है ना बंगाली बेग रसगुल्ला, तो this is very good to taste, बहुत अच्छा है खाने में गाइस ये वाला। और मेरी जो फेवरेट है वो है काजू बर्फ़ी। और जैसे कि बता रहा था ना बाहर में भी अच्छा खासा मार्केट है, तो अगर आप आओगे ना तो घर के लिए भी शॉपिंग कर सकते हो आप। तो ये छोटी सी ट्रे है, दाम क्या पड़ जाएगा अंकल इसका? तो ये छोटी सी ट्रे है 20 रुपये। तो काफ़ी मतलब क्रॉकरी का सामान है अंकल के पास, पूरी क्रॉकरी है यहाँ पे, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ऑन the street में ही सारा कुछ है ये वाला। तो इसी के साथ चलते हैं आगे, मैं और दिखाता हूँ आपको। और इस तरफ जो भीड़ है, आज ईद के लिए भीड़ है, तो यहाँ पे ना चूड़ी खरीदी जा रही है, चूड़ी के लिए भीड़ है।
है ऊपर मैं ना आपको ऊपर में भी दिखाऊंगा मार्केट। तो जैसे कि बता रहा था ना, नीचे से ही गाइस यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी दूर तक मार्केट है पूरा। और ये लाल वाली जो बिल्डिंग है ना, पूरी मार्केट की बिल्डिंग है और ये नीचे भी अभी तक लोग खरीदारी कर रहे हैं। जैसे कि मैं बता रहा था ना गाइस, ऊपर में भी बहुत सारी दुकानें हैं, तो थोड़ा सा तो ऊपर में भी काफ़ी दुकानें हैं, लेकिन यहाँ पे दुकानें सब कपड़ों की दुकानें हैं। तो लाइन से इस तरफ भी कपड़े हैं, इस तरफ भी कपड़े हैं। तो आप मतलब कपड़ों की शॉपिंग करनी हो तो I think this is the best place to come and enjoy. तो कुछ इस तरह से नज़ारा है गाइस पूरा कपड़ों का। तो काफ़ी बेहतरीन, काफ़ी शानदार मार्केट। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, साथ में ही लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, ताकि और भी लोगों को पता चले इस मार्केट के बारे में, क्योंकि मुझे भी आज ही पता चला इस मार्केट में, तो मैंने यहाँ पे शूट करने के लिए सोची, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा यहाँ पे शूट करते हुए। तो जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें और मुझे subscribe कर दें अगर आपने अभी तक चैनल subscribe नहीं करा। तब तक के लिए स्टे ट्यून, शब्बा खैर, जय हिंद, गुड नाइट। तो गाइज़ अगर आप इस मार्केट में आते हो तो इस तरफ पड़ जाता है उल्टा डांगा, मौलाली से होते हुए, सियालदा से होते हुए, और यही सामने में इसमें आपको मंदिर मिल जाएगा, दर्द के ठीक नीचे में शिवजी का मंदिर है और कुछ इस तरह से हाथी बने हुए हैं दोनों साइड में। तो यही वाला जो है वो है मार्केट यहाँ।